हेलो एवरीवन वेलकम अगें टू लंगरे देटीमन एकलव्य मॉडल रेजिटेंशियल स्कूल की तरफ से 38,000 से भी अधिक पदों के लिए विकैंसी निकाली गई जिसमें पीजी टी टीजी टी और नॉन टीचिंग स्टाफ के पदों के लिए विकैंसी आई है यदि आप इंट्रेस्टिट हैं तो जरूर भरिएगा ये गॉर्मेंट जॉब है बहुत अच्छी सैलरी जो हो आपको यहां पर मिलेगी ये एक आवासिय विध्याले हैं जहां आपको र मिल सके तो एज जो है वो दुबारा से मैं आपको बता देती हूँ कि जो पीजी टी में मांगी जाती है 40 जो है वो एज रहती है इसके अलावा कैटिगरी वाइस जो है एज रिलेक्सिशन आप लोगों को यहां पर मिलता है तो चलिए दुबारा से मैं आप लोगों को यहा वो दिखा देती हूँ कि फिलाल आवेदन जो है वो किस पोस्ट के लिए स्टार्ट हुए है प्रिंसीपल की जो है 303 पदों के लिए अभी आई हुई है पीजीटी की अगर आप भरना चाहें 2266 पदों के लिए है सैलरी इतनी अच्छी यहाँ पर मिलती है कि आप लोग जो है दूसरी और कोई चीज जो है वो नहीं सोचेंगे सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पर भारत में रहने वाला कोई भी कैंडिडेट किसी भी स्टेट का हो वह अपने ही स्टेट में अगर नौकरी करना चाहता है तो वह आविदन कर सकता है यानि एक बच्चा जो है किसी भी स्टेट के लिए भी कर सकता है आविदन और अपने स्टेट के लिए भी कर सकता है जहां भी उसको रहना है ठीक है तो उसके लिए वो है आविधन कर सकता है मान लेजिए आपकी जो है मेरिट बहुत अच्छे जो हम वो मार्क्स आते हैं तो आपको खुद का आपका स्टेट और जो आपकी मन चाहा जगा है वो है आपको मिलेगी अगर आपकी जो है वो मेरिट में कम मार्क्स आते हैं तो इनके अकॉर्डिंग जहां पर सीट जो है रहेगी खाली वहाँ पर आप लोगों को भीजा जाएगा ठीक है आवासिये विध्याले हैं वहीं आपको रहना होगा सारी सो विध्याएं आपको महाँ पर मिलेंगी आपका एक रुपए भी खर्च नहीं होता है खाने पीने और रहने में और इसके अलावा सैल्डी जो है वो आपको बहुत अच्छी यहां मिलती है पीजीटी की 2266 है मैग्सिमम बच्चे जो है वो इसी की इसी पोस्ट के लिए जो है वो भरेंगे तो अगर आपने बीएड नहीं किया है तो भी यहां पर आप अप्लाइ कर पाओगे यहां पर दो पोस्ट है सीनियर सेक्रीटर असिस्टेंट की है जे एसे की और लेब अट पहले जो विकैंसी जो आप सभी को पता है कि 38,000 से भी अधिक पतों के लिए एकलव्य मॉडल रेजिदेंशल स्कूल में विकैंसी निकाली गई है वो बिल्कुल सही बात है दीरे-दीरे करके आएंगी अभी पीजीटी की आई है नॉन टीचिंग स्टाफ की आई है प्रिं नहीं समझ में आ रहा था कि एस जो है हमारी 42 एर है यह 44 एर हो गई क्या हम apply कर सकते हैं मैगजिमम सभी बच्चे apply कर सकते हैं क्योंकि यहां age relaxation जो है वो सभी को मिली रहा है अभी मैं आप लोगों को बिल्कुल अच्छे तरीके से बता दूगी यहां पर देखो only Indian citizen are eligible to apply भा इसके बीच में रहती है और साथ में आपको रहना खाना पीना ये सारा चीज़ां जो है वो फ्री रहती है इंग्लिस, हिंदी, physics, chemistry, math, economics, bio, history, geography, commerce, third language और computer science ये सारे subject हैं PGT के लिए यदि आप apply करते हैं, interested हैं तो आप जरूर apply करना ये मौका बिलकुल नहीं छोड़ना है आपको accountant की देख लीजिए 35,000 से अधिक salary मिलेगी JSA की जो है 19,900 से अधिक lab attendant की जिसने भी बीड नहीं किया हुआ है M.A. नहीं की हुई है तो वो इस form को जरूर भरें 18,000 से 56,900 तक जो है वो salary यहां मिलेगी exam होगा, exam के थुरू आप लोगों को यहां लिया जाएगा, OMR based आपका exam होगा, pen paper होगा, offline mode होगा, ठीक है, Hindi, English दोनों ही language में होगा फिर यहां पर देख लें, आप principal के लिए तो बहुत कम ही लोग जो है वो apply कर पाएंगे, ऐसा मैं यहां पर मान रही हूँ क्योंकि mostly वच्चे जो हम PZT के लिए apply करते हैं, तो देखिए principal के लिए अगर को interested हैं, क्योंकि कई जो होते हैं, जो कि आप देखते हैं कि private school में पढ़ा रहे होते हैं, experience भी उन लोगों को बहुत जादा हो जाता है, और उन्होंने post graduation भी की होती है, B.Ed भी किया होता है, ठी तो principal के लिए apply कर सकते हैं, 130 marks का जो है वो आपका exam यहाँ पर लिया जाएगा, और साथ में 20 marks जो हैं, वो language के लिये जाएंगे, language यानि Hindi और English दोनों, ठीक है, 10-10 marks के जो हैं, Hindi, English आएंगे, लास्ट वीडियो जो मैंने बनाया था, इसी का, आप लोग थमनेल में जाकर जो ह आप लोगों के सामने एक वीडियो मैंने रखा था, जिसमें detail में सारा syllabus भी discuss किया था, तो PGT के लिए भी 130 marks का जो है, वो आपका exam होता है, यापर 20 marks का जो है, वो language का पूछा जाएगा, Hindi, English और इसमें जो है, वो आपको पास होना भी compulsory कहते हैं, एज आप देखने principle के लिए 50 साल है, और इससे भी अधिक हो जाती है, अगर आपको एज का फायदा मिलता है, एज relaxation आपको SC, ST और OBC कैटिगरी को मिलता है, master degree, B.Ed, 12 साल का experience, जो है वो TGT, PGT में अगर आपको है, तो आप प्रिंसिपल के लिए अपलाए कर पाओगे, PGT की अगर बात करें तो 40 साल है, यह देखिए अलग से ही AIDS relaxation policy जो है, यहाँ पर दिखाई गई है, जिसमें कितनी चूट मिल रही है, तो आपको, आपकी category wise SC, ST को जो है, वो 5 साल की चूट मिल रही है, ठीक है, इसके अलावा जो है, other backward class, non criminal, इनको मिल रही है, तीन साल की, ठीक है साथ में आप देख रहे हैं, यहाँ पर, woman जो है, यह सबसे महतपूर्ण, जो की नहीं पता है, 10 साल की जो है, वो आपको छूट मिल रही हर कोई भर सकता है, 50 साल तक, मुझे लगता है, 50 साल के बाद, जो है, वो सायध ही कोई अपलाए करता होगा, इतना जो है, वो काफी ह इस से जदा तो क्या मिलेगा, और इसका लिंक जो है, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, जहां पर आप सारी डिटेल देख लेंगे, तो अब जो है, वो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, कौन से जो है, सिटी में आपका एक्जाम होगा, तो जैसे आप बिहार राज्य के हैं, तो पटना में जो है, वो आपका एक्जाम होगा, चंडीगड के हैं, तो चंडीगड में ही होगा, अगर बात करें हर्याना की, अगर कोई बच्चा है, तो उसका एक्जाम जो है, वो चंडीगड में ही होगा, ठीक है, राजिस्थान के अगर ब हैं तो वहाँ पर आपको आपकी कैटिगरी का फायदा मिलता ही है तो मेरी विक्तिकत राय यही है कि आप सभी जो कैंडिडेट जो है यहाँ पर अपलाए करें बहुत अच्छी जॉब है और ऐसी जॉब होती है उसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए यहाँ पर आप लोग को सेलरी जो है वो बहुत बहुत अच्छी जो है मिलती है गॉर्मेंट जॉब है सेंट्रल जॉब है यहाँ पर और एंटिय जो है इस एक्जाम को करवाता है मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ठेंक यू